मुंबई पुलीस ने 9 महिने पहले हुई हत्या की गुथी सुल जाई है कल्यान गामी निलाके के हैदुटने गाउ में काम करने वाले कर्मचारी की मौत की खटना 9 महिने पहले हुई थी हलाकि मिरुटक के परिफार ने मामले की जाज की मांगी क्योंकि उन्हें संदे था कि कर्मचारी की हत्या की गई है आखिरकार मामला सुलज गया इसी पिस सुनिल कुराडे की टीम ने नौ महीने पहले हुई वारदात को दस दिनों में सुलचा लिया इस मामले के दो आरोपी विजय पाठिल और नितिन पाठिल को गिरफतार कर लिया एक फरार आरोपी की जाज पुलिस अब भी कर रही है इस दुर्भागेपूर्ण घटना का शिकार बने शक्स का नाम संतोश करकटे है विजय और नितिन पाठिल ने उसे बुरी तरीके से पीटा क्योंकि संतोश के हाथ से उसे दी गई अवैद रिवॉल्वर गायब हो गई थी यातिल मयत संतोश सरकटे हाथ दुर्टे गवाद शेनी बाबा चाहा मनुला है त्या सेनी मंदिर चस्वोद बरलापूर पाइपलानना रहना राहे इस पिटाई में संतोश की मौथ हो गई हाथा के बाद अत्या धुनिक शराब पीने से उसकी मौथ हो गई ये सबूद मिठाने के लिए उसका अंतीम संसकार इलेक्ट्रिक ताबूत में कर दिया गया संतोश का परिवार पिछले नौ महीनों से नियाई के लिए संगर्श कर रहा था आकिरकार संतोश के आरोपी पकड़े गए फिलाल पुलिस इस मामले की जाच कर रही है मेट्रो मुबई के लिए सब्वाद दाता सुनिल शर्मा के साथ अक्षता पवार की रिपोर्ट